बच्चों, इस डायग्राम में ना पूरा चैप्टर 3 आपको समझा देती हूँ डायग्राम की सहायता से। देखो, जो ये हमारी पीरियोडिक टेबल है, इसमें किस तरह से जो पीरियोडिक ट्रेंड्स, ट्रेंड्स होते हैं ना, वो किस पे डिपेंड करते हैं? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे, है ना, कि इलेक्ट्रॉन्स किस तरह से अरेंज है किसी एटम में। अब देखो, सबसे पहला ट्रेंड है एटॉमिक और आयनिक रेडियाई का। तो जब आप किसी पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हो तो एटॉमिक रेडियाई और आयनिक रेडियाई कैसे चेंज होती हैं? वो साइज़ में छोटा होता जाता है एटम, है ना, लेफ्ट टू राइट जाने से। तो साइज़ में डिक्रीज़ होने से उसकी कौन-कौन सी कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ पे अफेक्ट होता है? उसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी पे इफेक्ट होता है और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पे भी इफेक्ट होता है। तो जब लेफ्ट से राइट की तरफ जाएंगे तो साइज़ छोटा होता जा रहा है, इसलिए आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो बढ़ती जाएगी, है ना। अब इलेक्ट्रॉन रिमूव करना मुश्किल हो जाएगा। इसी तरह से जो इस, इस तरह से फिर क्या होगा, जो एक्सट्रीम लेफ्ट है वहाँ पे मिनिमम आयनाइजेशन एनर्जी होगी, है ना, और जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है वो लेफ्ट टू राइट जाने पर बढ़ती जाएगी, उसकी जो नेगेटिव वैल्यू है वो बढ़ती जाएगी लेफ्ट टू राइट जाने में। क्यों? क्योंकि साइज छोटा हो रहा है। तो इसका मतलब जो एक्सट्रीम राइट है, आप नोबल गैसेस को छोड़ दो, उसके पहले हेलोजन्स हैं, उनकी, अ, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी जो है, नेगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, वो हाईएस्ट वैल्यू है एक्सट्रीम राइट में। तो इन दोनों के बेसिस पे क्या होता है, आयनाइजेशन एंथैल्पी जो लीस्ट है, अ, लेफ्ट की तरफ और highest negative electron gain enthalpy है राइट की तरफ, वो इन एलिमेंट्स को बहुत रिएक्टिव बना देते हैं। तो these ele-, these elements are highly reactive, और बीच में जो है वो रिएक्टिविटी बहुत कम होती है ना, पीरियोडिक टेबल की बात हो रही है। इसी तरह से जो मेटेलिक कैरेक्टर है, अब चूंकि आयनाइजेशन एनर्जी जो है वो एक्सट्रीम लेफ्ट में कम है, तो ये मेटल्स हैं, क्योंकि ये इजीली इलेक्ट्रॉन दे देते हैं तो कैटायन बनाते हैं, और यह बहुत हाईली रिएक्टिव भी हैं क्योंकि ये चाहेंगे कि ये रिएक्ट फटाफट अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दें, इतनी कम आयनाइजेशन एंथैल्पी है इनके पास। तो ये इससे क्या होगा बच्चों, ये इतनी जल्दी रिएक्शन करते हैं। देखो ऑक्सीजन के बेसिस पे कितने अच्छे ऑक्साइड बनाते हैं, मेटेलिक ऑक्साइड्स। कैसे ऑक्साइड्स होते हैं वो? बेसिक ऑक्साइड। क्यों? क्योंकि वो कि-, अ, जब आप वाटर में डिसॉल्व करते हो तो क्या बनाते हैं? Alkali, sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, magnesium hydroxide, ये सब क्या है? बेसिस हैं, क्योंकि रिएक्टिव है ना ये।
एलिमेंट्स एक्सट्रीम लेफ्ट वाले। तो on the basis of oxygen हम देख रहे हैं, है ना, कितनी रिएक्टिविटी हाई है इनकी। अच्छा बच्चों, ऐसे जो एलिमेंट्स होते हैं ना जो बहुत जल्दी इलेक्ट्रॉन दे के कैटायन बना लेते हैं, उसको बोलते हैं रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, क्योंकि ये क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन देंगे तो कोई लेने वाला तो होगा ना उसको, तो जिसको देते हैं वो बेचारा रिड्यूस हो गया, तो इसको बोलते हैं रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी। तो इनकी रिड्यूसिंग, बहुत अच्छे रिड्यूसिंग एजेंट हैं ये लेफ्ट साइड वाले एलिमेंट, है ना, मेटल सारी। अब उधर आ जाओ आप एक्सट्रीम राइट में, नोबल गैसेस को छोड़ देना, उनकी तो बहुत रिएक्टिविटी है ही नहीं, शून्य है, क्योंकि उनकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पॉजिटिव में होती है। मतलब पता है उनको आप इलेक्ट्रॉन दोगे तो वो आपको एनर्जी साथ में देनी पड़ेगी, वो लेते नहीं है इलेक्ट्रॉन, ना देते हैं, है ना। तो आयनाइजेशन एंथैल्पी भी बहुत हाई है, एक्सट्रीम हाई है, और इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी पॉजिटिव है, तो उनकी रिएक्टिविटी छोड़ देते हैं। राइट साइड में हम बात करते हैं नॉन मेटल्स की, तो नॉन मेटेलिक कैरेक्टर भी इंक्रीज हो गया टुवर्ड्स राइट, और नॉन मेटेलिक कैरेक्टर के साथ साथ इनकी केमिकल रिएक्टिविटी भी बढ़ गई, क्योंकि ये भी बहुत जल्दी आयंस बनाएंगे, ये बहुत जल्दी इलेक्ट्रॉन ले लेंगे। अब इलेक्ट्रॉन का लेना क्या होता है, एक्चुअली रिड्यूस होना, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन ले रहे हैं ना, ले रहे हैं किसी से, तो क्या कर रहे हैं, ये खुद रिड्यूस हो रहे हैं। तो जब खुद रिड्यूस हो रहे हैं तो मतलब दूसरे को ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, तो ये बहुत अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं। थोड़ा सा आप ध्यान दो इस बात पे कि जो खुद रिड्यूस होते हैं वो बहुत अच्छे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, है ना। तो ये जितने भी हमारे नॉन मेटल्स हैं, they are good oxidising agent because they receive electron very easily, they make anions. और और क्या बच्चा बच्चों, एसिडिक कैरेक्टर होता है इनके ऑक्साइड्स में, क्योंकि ये जो है एसिडिक होते हैं नेचर में। जब ये वाटर में डिजॉल्व करोगे इनको नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स को, तो ये आपको एसिड बनाएंगे, है ना। फिर जो बीच में जो एलिमेंट्स हैं, जैसे एल्यूमिनियम है, जिंक है, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाते हैं। अब एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होते हैं? एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स एसिडिक और बेसिक दोनों होते हैं। आपने एल्यूमिनियम ऑक्साइड का टेंथ में पढ़ा था ना, एल्यूमिनियम ऑक्साइड NaOH के साथ रिएक्शन करके सोडियम एल्यूमिनेट बनाता है, NaAlO2। और जिंक ऑक्साइड जो है वो भी सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करके सोडियम जिंकेट बनाता है, Na2ZnO2। और इसी तरह से एसिड से तो रिएक्शन करते ही हैं, है ना। एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो है एसिड से तो रिएक्शन करता ही है, साथ साथ में वो ZnOH से भी, एल्कली से भी रिएक्शन करता है, तो वो एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स कहलाते हैं। वो बीच वाले एलिमेंट बनाते हैं, साइड में दोनों एक्सट्रीम, एक्सट्रीम लेफ्ट में एसिडिक ऑक्साइड, एक्सट्रीम लेफ्ट में बेसिक ऑक्साइड्स और एक्सट्रीम राइट में एसिडिक ऑक्साइड्स बनते हैं ना। क्लोरीन का ऑक्सीजन के साथ एक बनाया था ना आपने पीछे क्लोरीन ऑक्साइड।
अच्छा, और कौन सी प्रॉपर्टी बची है बच्चों? तो आपने रिएक्टिविटी देख ली, केमिकल रिएक्टिविटी जो है, जो वो कहाँ पे है? एक्सट्रीम, दोनों एक्सट्रीम साइड्स पे, लेफ्ट साइड और राइट साइड। ओके, तो एटॉमिक साइज देख लिया आपने, उसका ट्रेंड किस तरह से एटॉमिक साइज एक ग्रुप में ऊपर से नीचे जाने पर एटॉमिक साइज बढ़ रहा है क्योंकि नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज हो रहे हैं, लेकिन एटॉमिक साइज जो है वो लेफ्ट टू राइट जाने में डिक्रीज हो रहा है। इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी देख ली आपने, लेफ्ट टू राइट जाने में बढ़ रही है।